Hello students, welcome back to the channel. So आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि जो कल बजट आया है उसके हम थोड़ा सा रिव्यू देखेंगे कि उस बजट के क्या रिव्यूज़ हैं, किस सेक्टर को फ़ायदा होने वाला है, कौन सी चीज़ महंगी होने वाली है, कौन सी सस्ती होने वाली है, किस चीज़ किन चीज़ों पर नए बिल्स लाए जाएंगे, गवर्नमेंट ने कितना एक्सपेंडिचर किस चीज़ पर करना है, वो हम इस शॉर्ट वीडियो में इन सारी बातों को समझेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जो बजट आया है ये फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन, ठीक है, उनको द्वारा लाया गया है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे इस बजट रिव्यू में क्या-क्या चीज़ें सस्ती होंगी, क्या-क्या चीज़ें महंगी होंगी, किस सेक्टर को फायदा होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं cryptocurrency. तो cryptocurrency बहुत ट्रेंडिंग में, आपको पता ही होगा कि cryptocurrency पे बिल लाया जा रहा था, लेकिन अभी तक वो बिल लाया नहीं गया है। तो cryptocurrency के अकॉर्डिंग, क्योंकि कुछ लोग ये अब जैसे आपने पढ़ा होगा कि cryptocurrency बैन हो गई है, ठीक है, तो उसके ऊपर एक बिल लाया जा रहा है। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें इनकम टैक्स की, तो इनकम टैक्स में किसी भी तरीके के कोई भी चेंजेस नहीं आए हैं, जो पहले स्लैब्स थे वही स्लैब अभी भी हैं। ओके, जो लोग सीनियर सिटीजन हैं, मतलब वो अबव 75 ईयर्स ओल्ड हैं, तो उनकी जो इनकम है, पेंशन इनकम या फिर इंटरेस्ट की इनकम, उस पर कोई आपका रिटर्न नहीं है। ओके, इन्वेस्टमेंट अगर आप कैपिटल गेन में करते हैं तो उसको गवर्नमेंट ने प्री फिल्ड करना पड़ेगा उसको, जिससे गवर्नमेंट आपके पैन कार्ड के थ्रू आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो ले सकती है। तो पैन कार्ड is mandatory. जो हाउसिंग लोन है उसमें आपको डिडक्शन है 1.5 लाख रुपीस की। ओके, क्या क्या सस्ता होने वाला है उसकी बात करते हैं, क्या क्या चीजें इस बजट में सस्ती होने वाली है, ठीक है। तो जैसे ही आपने देखा, जैसे ही बजट आया तो आपका जो गोल्ड सिल्वर है ये जो है सस्ता होने वाला है, क्योंकि इस पर कस्टम ड्यूटी के रेट्स क्या होने वाले हैं, कम होने वाले हैं। तो अब जो लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कस्टम ड्यूटी रिड्यूस कर दी गई है, तो अब ये गोल्ड एंड सिल्वर क्या हो जाएगा आपका, सस्ता हो जाएगा। तो जो ट्रेड डेफिसिट हमारे बिल में होता था, जो ट्रेड डेफिसिट हमारे यहाँ होता था, वो due to import of oil and gold, भाई जो हम ट्रेड डेफिसिट होता था हमारे यहाँ पर किसकी वजह से, कि हम इंपोर्ट ज्यादा करते थे। किस किस का इंपोर्ट करते थे हम, ऑयल का एंड गोल्ड का क्या करते थे हम लोग, इंपोर्ट करते थे, जिसकी वजह से क्या होता था, ट्रेड डेफिसिट हमारा होता था, ठीक है। तो बात करते हैं कस्टम ड्यूटी की। तो कस्टम ड्यूटी पहले हमारे पास 12.5 थी, कस्टम ड्यूटी पहले 12.5% थी, नाउ वो अब है 7.5% गोल्ड और सिल्वर पर। अब देखते हैं यहाँ पर, तो पहले 12.5 था, अब है 7.5, तो इसका मतलब यहाँ पे कस्टम ड्यूटी कम हो गई, तो गोल्ड और सिल्वर के दाम क्या हो सकते हैं, सस्ते हो सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं हम सेस की। तो सेस हमारा एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट सेस वो 2.5 कर दिया गया है। एग्रीकल्चरल जो सेस है हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के लिए 2.5 कर दिया गया है। और जो अल्कोहलिक बेवरेजेस हैं, अल्कोहलिक बेवरेजेस उन पे 100% का सेस है। जो अल्कोहलिक बेवरेजेस हैं उन पे सेस कितना है, 100% का उनके ऊपर सेस है, ठीक है। बात करते हैं आयरन एंड स्टील की। तो आयरन एंड स्टील पे पहले 5% का सेस था, 5%, now it becomes 2.5%, जो कि आयरन, कॉपर, स्टील ये सब था, पहले 5% था इस पर, अब कितना हो गया 2.5%। तो ये चीज़ें भी सस्ती होने वाली हैं। अब जैसे आपको पता होगा इंडिया मोबाइल और मोबाइल के चार्जर, मोबाइल की एसेसरीज भी बनाने लगा है, तो यहाँ पर भी ये चीज़ें काफ़ी सस्ती होने वाली हैं, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं कि महंगा क्या-क्या होने वाला है। अब देखिए महंगा क्या-क्या होने वाला है, तो उस पर बात करते हैं हम क्या-क्या चीज़ें महंगी होंगी इस बजट में, ठीक है। इस बजट में अगर हम बात करें जो हमारे पास ऑटोमोबाइल पार्ट्स हैं, ठीक है, उस पर कस्टम ड्यूटी, उस पर हमारी जो कस्टम ड्यूटी है वो बढ़ा दी गई है, वो बढ़ाकर 15% हो गई है, ठीक है। तो जो ऑटोमोबाइल है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होने वाले हैं, वो महंगे होने वाले हैं। जैसे ही आपने देखा कि आपका जितना भी <clears throat> चीज़ें हैं, अब यहाँ पर आगे आप अगर देखेंगे तो जो भी ऑटोमोबाइल सेक्टर है, जो टायर कंपनीज बनाती हैं, उनके शेयर के प्राइस फौरन एकदम बढ़ गए, देखा भी होगा आप लोगों ने, ठीक है, कल के बजट के बाद। उसके बाद अगर हम देखें कि हमारे पास कॉटन, भाई कॉटन, ठीक है, कॉटन पे भी 10% कर दिया गया है कॉटन। और जो हमारे पास रॉ सिल्क है, जो हमारे पास रॉ सिल्क है उसका भी रेट हमारे पास 10% से कितना कर दिया गया है, 15% कर दिया गया है। 10% से कितना कर दिया गया है, 15% कर दिया गया है। ओके, पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी बढ़ा दी गई है, पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी बढ़ा दी गई है, तो इसका मतलब पेट्रोल डीजल पहले की तरह और भी बढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो जैसा आप सुनते थे, ठीक है, आप करते थे 80 90 अक्कड़ वक्कड़ बम्बे, वो 80 90 पूरे सौ, तो एक दिन ये चीज भी बिल्कुल होनी है। तो यहां पर हम देख सकते हैं कि जो पेट्रोल है, तो पेट्रोल पे क्या किया गया है, पेट्रोल पर जो हमारे पास <clears throat> एग्रीकल्चरल सेस है वो 2.5 पर लीटर लगाया गया है, 2.5 पर लीटर। Agricultural infrastructural development cess वो 2.5 लगाया गया है। और जो डीजल है, अब आप देखते हैं कि डीजल तो पेट्रोल से ही महंगा, तो इस पे 4 पर लीटर, 4 पर लीटर आपका agricultural and infrastructural development cess लगाया गया है। पेट्रोल पे 2.5 पर लीटर है और डीजल पे कितना है, 4 पर लीटर है, ठीक है। तो ये सेस लगाया गया है। अब बात करते हैं किस सेक्टर को इससे फायदा होने वाला है। बात करते हैं हम सेक्टर की कि किस सेक्टर को इस बजट से फायदा होने वाला है। तो वो सबसे पहला सेक्टर है हमारे पास ऑटोमोबाइल सेक्टर, ठीक है। तो ऑटोमोबाइल सेक्टर में लाइक टाटा मोटर्स हो गया, अशोक लेलैंड हो गया, इनको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है, ठीक है। अब वो फायदा कैसे होगा कि अब यहां पर गवर्नमेंट एक पॉलिसी लेकर आने वाली है, वो है व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी। गवर्नमेंट एक पॉलिसी लेने वाली है, वो कौन सी है हमारे पास, व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी। व्हीकल, व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी में क्या होता है कि जो भी आपके व्हीकल हैं जिनकी जो 15 साल से ज्यादा के हो जाते हैं, तो गवर्नमेंट उनको क्या करेगा, वापस ले लेगा। तो जिनके पास व्हीकल्स पुराने हैं तो ये फायदा उनको भी होने वाला है, ठीक है। अब ऑटोमोबाइल सेक्टर की जो डिमांड है वो बढ़ने वाली है। ऑटोमोबाइल सेक्टर की डिमांड क्या है, वो बढ़ने वाली है, ठीक है। अब बढ़ने वाली है तो आपने देखा होगा जो टायर इंडस्ट्रीज हैं, ठीक है, ओके, या फिर आपका जो ऑटोमोबाइल में डील करती हैं उनके शेयर के प्राइस एकदम बढ़ चुके हैं, ठीक है। अब गवर्नमेंट क्या करेगी, जो गवर्नमेंट नया पॉलिसी लेकर आने वाली है व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी, उसमें लोगों को क्या कराएगी, फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराएगी, सब्सिडीज अपने पास से क्या कराएगी, कुछ प्रोवाइड कराएगी, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं सोलर एनर्जी इन्वेस्टमेंट की। तो सोलर एनर्जी पर भी इन्वेस्ट करना चाह रही है गवर्नमेंट, और जो कि अराउंड थाउजेंड करोड़ के आसपास है, ठीक है। सोलर एनर्जी में जो इन्वेस्टमेंट होगा वो होगा थाउजेंड करोड़ के आसपास। उसके बाद रिन्यूएबल एनर्जी की अगर हम बात करें तो रिन्यूएबल एनर्जी पर फिफ्टीन हंड्रेड करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने जा रही है गवर्नमेंट। और जो हमारे पास नेक्स्ट है हमारे पास, जैसे टाटा मोटर्स की जैसे मैंने बात करी, अशोक लेलैंड की बात करी, अब जैसे टेक्सटाइल है हमारे पास, तो टेक्सटाइल पार्क्स बनाने जा रही है गवर्नमेंट, सेवन टेक्सटाइल पार्क्स बनाने जा रही है आने वाले तीन साल में, सात नए टेक्सटाइल पार्क्स बनाने जा रही है गवर्नमेंट, ठीक है। धीरे धीरे हम सारी बातों को समझेंगे कि क्या क्या हमारे पास हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं, क्या क्या चीजें हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि गवर्नमेंट हेल्थ केयर, अब आपने देखा होगा कोविड नाइनटीन के बाद हेल्थ केयर सेक्टर बहुत जल्दी ग्रो करा है, ठीक है। तो हेल्थ केयर सेक्टर गवर्नमेंट बनाना चाहिए, तो हेल्थ केयर केयर सेक्टर पर जो बजट पास किया गया है वो है अराउंड 2.23 लाख करोड़ का, 2.23 लाख करोड़ का हेल्थ केयर ओके बनाया गया है हेल्थ केयर का बजट, ओके कोविड नाइनटीन, ठीक है। अब उसके बाद <clears throat> कोविड के लिए, कोविड नाइनटीन कोविड के लिए जो गवर्नमेंट ने बजट पास किया है वो है थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का, ओके। वैक्सीन के बाद ये जो गवर्नमेंट क्या करेगी, थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का बजट लेकर आई है, ठीक है। बात करते हैं इंश्योरेंस सेक्टर की, तो इंश्योरेंस सेक्टर में पहले हमारे पास एफडीआई में 49% था, अब ये हमारे पास है बढ़कर हो गया है 74% का शेयर, ठीक है, okay. Fiscal year fiscal year 2020 में रेलवे के पास हमारा जो बजट था वो है 1.10 लाख करोड़, जो रेलवे के पास बजट है, ठीक है, रेलवे का बजट वो है हमारे पास 1.1 लाख करोड़ का बजट है, ओके। अगर हम बात करते हैं कि आने वाले छह सालों में गवर्नमेंट जो प्राइमरी हेल्थ केयर है, सेकेंडरी हेल्थ केयर है और टर्शरी हेल्थ केयर है, ठीक है, तो उस पर गवर्नमेंट जो करने वाली है वो है हमारे पास 64 लाख 180 करोड़ का बजट पास किया है गवर्नमेंट ने आने वाले छह सालों में, ठीक है। तो ये मैं जल्दी जल्दी आपको की पॉइंट्स, की highlights बता रहा हूं कि जो इस बजट की की highlights हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो भी हमारे गैस प्लांट हैं वो 100 सिटीज में डेवलप करने वाली है गवर्नमेंट। इस बजट में गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि गैस के प्लांट 100 सिटीज से ज्यादा में वो लगाने वाली है। तो जैसे पहले हमारे पास स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज होता था, स्मॉल बिजनेस हम बोलते थे जिस बिजनेस का टर्नओवर 2 करोड़ है, ठीक है, अब हम उसको भी स्मॉल बिजनेस बोलेंगे जिसका टर्नओवर कितना होगा, 20 करोड़ होगा, ठीक है। अब टैक्स ऑडिट की बात करें तो टैक्स ऑडिट पहले मैंडेटरी था, 5 करोड़ पर टैक्स ऑडिट आपको कराना था, अब इसकी रिलैक्सेशन आपको मिल गई है कि टैक्स ऑडिट अब कब होगा आपका, जब आपका टेन करोड़ से क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं एलआईसी। तो गवर्नमेंट बहुत टाइम से कह रही है कि एलआईसी का आईपीओ आने वाला है, लेकिन अभी तक एलआईसी का इनिशियल पब्लिक ऑफर अभी तक नहीं आया है, और जब भी अगर आएगा तो हम अपनी वीडियोस के थ्रू आपको बिल्कुल बताएंगे। तो बात करते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर की। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर जो गवर्नमेंट ने फाइनेंशियल, अ, फिस्कल ईयर 2022 में था वो 5.54 लाख करोड़ का टारगेट है, ठीक है। लास्ट ईयर था 4.3 लाख करोड़ का टारगेट था, लेकिन जैसे जैसे कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ रहे हैं उस जगह से हमारे पास रिटर्न उतना नहीं आ पा रहा है, तो जिस वजह से हम किस में जा रहे हैं, फिस्कल डेफिसिट में जा रहे हैं, ठीक है। तो अब आप मुझे बताइए कि फिस्कल डेफिसिट को करेक्ट मेजर करने का, करेक्ट करने के लिए हमारे पास कौन-कौन से मेजर हो सकते हैं। आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं, ठीक है। और जिसने भी, जिसने भी अच्छा सजेशन दिया तो मैं उस पर एक वीडियो जरूर बनाऊंगा, ठीक है। हम बात करते हैं फिस्कल डेफिसिट क्या होता है। ये बहुत इजी टर्म है स्टूडेंट्स, फिस्कल डेफिसिट। सपोज करते हैं आपकी अर्निंग है, आपकी इनकम है बीस हजार रुपए की, ठीक है, बीस हजार रुपए की आपकी इनकम है और आपका खर्चा है पच्चीस हजार रुपए का, तो इसका मतलब पांच हजार रुपए आपका लॉस हो गया, तो इसी को हम बोलते हैं डेफिसिट। तो ये है हमारा फिस्कल डेफिसिट। तो ये बहुत एक ऐसी टर्म नहीं है जो आपको समझ में ना आए, ठीक है। बात करते हैं हम <clears throat> कि गवर्नमेंट बैंक्स जो हमारे पब्लिक बैंक्स हैं तो उनको दो बैंक्स को प्राइवेटाइज करने का टारगेट है, ठीक है, दो बैंक्स को प्राइवेटाइज करने का टारगेट है। ये भी बताना कि गवर्नमेंट अगर प्राइवेटाइज कर देगी बैंक्स को तो क्या बेनिफिट हो सकते हैं, क्या उसके पॉजिटिव्स हैं, क्या उसके नेगेटिव्स हैं। मैं चाहूंगा कि आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं, ठीक है। जो एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री है, फाइनेंशियल जो हमारा फिस्कल ईयर है उसमें 16.5 लाख करोड़ के लिए है हमारे पास जो टारगेट है, ठीक है। अब बात करते हैं स्टॉक मार्केट की कि स्टॉक मार्केट से रिलेटेड गवर्नमेंट काफी सारे एक्ट लेकर आने वाली है। सेबी एक्ट हो गया, डिपॉजिटरी एक्ट हो गया, securities control and regulation act हो गया एंड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक्ट हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। एक बार मैं बात करता हूं यहां पर कि भाई की बजट्स क्या-क्या है। Take away, government to raise funds via the listing of LIC. अब देखिए एलआईसी की लिस्टिंग मतलब आईपीओ लेकर आने वाली है, लेकिन अभी तक नहीं आया है। Okay, deposit insurance rose, deposit insurance कितना बढ़ गया, 5 लाख तक बढ़ गया। 21 fiscal deficit target pegged at 35% of GDP, भाई ये था पहले। Okay, fiscal, uh, year 20 fiscal deficit at 3.8 of GDP versus an earlier target 3.3%. Companies Act to be amended to decriminalize civil offences, तो कंपनीज एक्ट को क्या किया जाएगा, अमेंड किया जाएगा, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है, uh, year 21 nominal GDP growth pegged at 10% to bring new education policy allocates rupees 99,300 crore for the sector in <clears throat> year 21. 100 more airports to be developed by 2025 to support Udan scheme. Udan scheme को सपोर्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने प्रपोज किए हैं कि 2025 तक 100 नए एयरपोर्ट्स डेवलप किए जाएं। To introduce a new simplified personal tax regime, ठीक है, पर्सनल टैक्स रिजाइम बहुत सिंप्लीफाइड वे में। No income tax for income up to rupees 5 lakh, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इनकम टैक्स के स्लैब में कोई चेंज नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारे पास 10% of the income tax for those earning between 5 lakh to 7.5 lakh versus 20% earlier. तो ये वही सेम रेट है जो हमारे पास प्रीवियस बजट में थे। 15% of the income tax for those earning between 7.5 lakh to 10 lakh versus 20% earlier. 20% income tax for those earning between 10 to 12.5 lakh, okay. 25% income tax for those earning between 20, uh, 12.5 to 15 lakhs. Next, income above rupees 15 lakh to continue to pay tax at 30%. मतलब जिनकी भी इनकम 15 लाख से ज्यादा है तो उनको कितना पेमेंट करना पड़ेगा टैक्स का, 30%। New income tax scheme is optional without exemptions. DDT dividend distribution tax abolished, shifted to individual instead of companies. 100% tax exemption on sovereign health funds, Indian investment. Tax holiday for affordable housing extended by 1 year. To amend the IT Act to allow faceless appeals. Year 21 divestment target, देखो डिवेस्टमेंट ये इंपॉर्टेंट है, divestment target rupees 2.1 lakh crore versus 20 का टारगेट था 1.05 लाख करोड़ और डिवेस्टमेंट जो होगा वो है 2.1 lakh crore. To launch new direct tax dispute settlement scheme, interest penalty waived till March 31st 2020. To raise India's fishery exports to rupees 1 lakh crore by 24-25. Excise duty hiked on tobacco cigarettes raised. ठीक है, एक्साइज ड्यूटी किस पे, टोबैको सिगरेट्स पे, लेकिन कितने भी बढ़ जाए फिर भी इनका कंजम्पशन आपको पता ही है कि कंजम्पशन का बढ़ ही रहा है। Analysis of union budget 2020 क्या Analysis है इसका, एक बार इसको भी देख लेते हैं जल्दी से। We may give a little title to our union budget as union budget raise spending to revive economic growth. ठीक है, अगर हम इसको एक छोटा सा टाइटल देना चाहें तो वो क्या है, raise union budget raise spending to revive economic growth. Union budget tabled by Narendra Modi's government looks to put money in the middle house income group as using a key tool to revive economic growth. The government tries to gain public trust and consumer confidence in this budget, which is witnessed by raising insurance limit deposit with banks from 1 lakh to rupees 5 lakh. The government seems to keep a balance between social and cooperative responsibilities by focusing deprived segment as a farmer and middle class and wealthier corporate segment. तो गवर्नमेंट क्या है, अपने कंज्यूमर्स का जो भी हम लोग हैं उनका ट्रस्ट को क्या करना चाहती है, गेन करना चाहती है। ठीक है, तो ये काफी सारी चीजें हैं, तो आपको मुझे बताना पड़ेगा स्टूडेंट्स कि, अ, यहाँ पर आपको इस बजट में क्या चीजें अच्छी लगी, ठीक है, किस चीज से आपके क्या पॉजिटिव्स हैं, क्या नेगेटिव्स हैं इसके, ठीक है, क्या इंपैक्ट पड़ेगा इस नए बजट, जो नया बजट आया है, ठीक है, ये बजट पहले वाले बजट से ज्यादा अच्छा है या पहले वाला बजट ज्यादा अच्छा था, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताइए। ठीक है, और इससे रिलेटेड और भी जो की पॉइंट्स और भी होंगे, नई नई चीजें जो आएंगी मैं उन पर भी आपको वीडियोस लाता रहूंगा। जो स्टूडेंट्स, जो व्यूअर्स हमारी इस वीडियो से हमारे चैनल पर आए हैं तो इनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपसे रिलेटेड कोई भी अगर रिलेटेड वीडियोस अगर हम लेकर आएँ तो आपको सबसे पहले मिले। और अब आपका काम थोड़ा सा ये है कि अगर आपको लगता है कि ये हेल्पफुल है, ये जो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है जो बजट के लिए मैंने बनाई है, तो आप अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर सकते हैं। Okay, thank you students, thank you very much.